स्वतंत्रता संग्राम सेनानी एवं देश के प्रथम सिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद की जैनती पर सम्मान समारो एवं विचान भोस्ठी का हुआ आयोजन 11 नवंबर 1888 को जन में मौलाना अबुल कलाम आजाद देश के स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों में से एक थे देश को गुलामी की जंजीरों से आजाद कराने वाले कलाम देश के प्रथम सिक्षा मंत्री रहे जिनकी जयनती के अफसर पर रविवार को मदर्शा उर्दू हिंदी स्कूल में एक कारिक्रम का आयोजन किया गया जिश में शेहर के प्रतिस्ठित सिक्षावित एवं समासेवियों का सम्मान किया गया साथ ही देश की आजादी में कलाम के योगदान पर सेयुत गोस्टी का आयोजन भी किया गया साथ व्लोड के दरदाग ये प्लांगरी स्कूल में मौलाना अबुलकलाम साथ की जैनती मना ही गया तमाम मुस्ली को आगे बाते हैं इस तक्वाल किया है और हमारे सभी बुजूर मुस्ली समाच इनका इस तक्वाल किया है झाल